ऐसे कमाल के आविशकार जो वज्ञानिकों से गलती से हुए नमबर एक, एक्सरे क्या आप जानते हैं कि एक्सरे का अविशकार गलती से हुआ था? नहीं जानते तो बता दें कि सन की भौतिक विज्ञानी के रूप में विख्यात विलहम रॉयट गन ने एक्सरे का अविशकार किया था दरसल विलहम कैथॉलिक रेज ट्यूब बनाना चाह रहे थे इसी दोरान जब लाइट चमक रही थी तभी उन्होंने देखा कि अपार दर्शी कवर के बावजूद नीचे रखा पेपर दिखाई दे रहा था वे हैरत से देखने लगे और इस प्रकार एक्सरे का आविशकार हुआ माइक्रोवेव का अविशकार परसी स्पेंसर ने गलती से किया था वे नए वैक्यूम ट्यूब के जरिये रडार से जुड़े रिसर्च कर रहे थे इसके लिए कई मशीने बनाई जो की रिसर्च में मदद करती है इसके एक्सपेरिमेंट के दौरान उन्होंने देखा कि उनकी जेब में रखा कैंडी बार पिघलने लगा वह हैरान हो गए और बाद में उन्होंने कुछ पॉपकॉर्ण को मशीन के अंदर डाला और पाया की पॉपकॉर्ण फूटने लगा इस प्रकार माइक्रोवेव अवन का अविशकार हुआ पेसमेकर का अविशकार भी गलती से हुआ था बायो मेडिकल इंजीनियर जॉन हॉप्स रेडियो फ्रिक्वेंसी के जरिये बॉडी टेंप्रेचर को री स्टोर करने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे इस दोरान उन्हें एहसास हुआ कि अगर दिल ठंड के कारण धड़कना बंद कर दे तो कृत्रिम उत्तेजना पैदा करने से यह फिर से धड़कना शुरू कर देता है इसी रिसर्च के जरिये पेसमेकर अस्तित्व में आया स्वीडन नौसेना में इंजीनियर रहे रिचर्ड जोन्स ने 1983 में स्लिंग की का अविशकार किया था नौसेनिक युद्ध पोतों पर बिजली की निगरानी करने के लिए यंत्र बना रहे थे जो कि स्प्रिंग के सहारे काम करता हो इसी दौरान स्प्रिंग जमीन पर गिर गए और बाउंस करने लगा इस तरह गलती से सीलिंग की का अविशकार हुआ वैग्यानिक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग घाव को भरने वाले एक चमतकारी दवा का अविशकार करना चाह रहे थे लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल रही थी ऐसे में उन्होंने एक्सपेरिमेंट की कई चीजों को बाहर फेंक दिया कुछ दिन बाद जब उन्होंने नोटिस किया तो पाया की वहां आस पास के बैक्टीरिया समाप्त हो रहे थे इस तरह से पेनिसिलिन का अविशकार हुआ सिरदर्द के इलाज के लिए दवा बनाने के लिए एक फार्मसिस्ट ने कोला, नट और कोला की पतियों का इस्तेमाल किया इसके बाद उसने संयोगवश दोनों को कार्बोनेटिड वाटर के साथ मिला दिया बाद में जब उसने टेस्ट या रिजल्ट कोका कोला के रूप में सामने आया कोला के कारण इसका नाम कोका कोला हो गया इस तरह से एक सिरदर्द की दवा एक मशहूर कोल्ड डिंक में बदल गई और पूरी दुनिया पर च्छा गई नमबर साथ टेफलॉन टेफलॉन का आविशकार 1938 में साइंटिस्ट रॉय पलंकेट ने किया था दरसल रॉय रेफरिजरेट की विकल्प की तलाश कर रहे थे इसके लिए उन्होंने कुछ सैंपल्स को टाइट बॉक्स में रखा था कुछ दिन बाद उन्होंने देखा कि बॉक्स के अंदर रखी गई गैस गायब है और उसकी जगह फिसलंदार रेजिन के अवशेश बचे हुए हैं इस अवशेश में हीट और केमिकल की प्रतिरोधक शमता थी बाद में नौन स्टिक कुकवेर, स्पोर्ट्स एक्विपमेंट और पेंट्स के रूप में इसका यूज होने लगा फाइजर ने दर्द से छुटकारा दिलाने के लिए हमारे शरीर में रक्त संचार करने वाले धमनियों को सिकुडने में मदद करने के लिए UK940 के नाम से एक दवा बनाई थी लेकिन यह दवा दर्द से राहत देने में तो असफल रही लेकिन पुरुशों की यौन शक्ती बढ़ाने में बहुत ही कारगर साबित हुई इसे व्यागरा के नाम से बाजार में उतारा गया एक ट्रिप के दौरान स्विस इंजीनियर जॉर्ज डेम मैन स्टरन ने अपने पैंट से कुछ बीजों को चिपके देखा उन्होंने पाया कि किसी भी लूप के आकार वाली वस्तु से चिपक जाती है ऐसे में उन्होंने कृत्रिम लूप तयार की और परिणाम स्वरूप वेलवेट और कॉर्सिट के कॉंबिनेशन से वेलक्रो बना नमबर दस पोटेटो चिप्स 18133 में जॉर्ज क्रम नाम के शेफ अपने कस्टमर के लिए फ्रेंच फ्राइज तयार कर रहे थे कस्टमर ने कहा कि फ्रेंच फ्राइज थोड़ी पतली और कुरकुरी हो जॉर्ज ने ऐसा ही किया और इस तरह से पोटेटो चिप्स बनी आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए